दोस्तों असॉल्ट और अफ्रे इन दोनों के बीच का अंतर को समझने से पहले इसकी डेफिनेशन समझते हैं। असॉल्ट का मतलब होता है जब कोई एक, कोई व्यक्ति कोई ऐसी भाव भंगिमा है या जेस्चर या पोस्चर बॉडी का बनाता है, उससे सामने वाले के मन में ये अप्रहेंशन यानी आशंका होती है कि उसके ऊपर क्रिमिनल फोर्स यानी आपराधिक बल प्रयोग किया जाने वाला है तो इसको असॉल्ट कहा जाता है। इसमें एक्चुअल में प्रहार नहीं होता, एक्चुअल में बॉडी को टच नहीं करता, लेकिन उस तरह का भाव भंगिमा बना ली जाती है कि सामने वाले के मन में डर हो जाए। वहीं जो अफरे है वो अफरे होता है, दो लोग जब भी पब्लिक प्लेस पर यानी सार्वजनिक स्थान पर झगड़ा करते हैं तो उसको अफरे कहा जाता है। इसमें डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि an assault is an offence against the human body that is an offence against the person of human body. मतलब असॉल्ट जो है वो एक ऐसा अपराध है जो कि मानव शरीर के अगेंस्ट होता है और जिस व्यक्ति के ऊपर किया जा रहा है उसके विरुद्ध होता है। जबकि अफरे अफरे एक ऐसा अपराध है against the public public peace यानी कि सार्वजनिक शांति, लोक शांति के विरुद्ध अपराध है अफरे। दूसरा अंतर क्या है? An assault is an such offence which may take place either in public place और इन प्राइवेट प्लेस। असॉल्ट जो है वो सार्वजनिक स्थान पर भी हो सकता है और निजी स्थान पर भी हो सकता है, जबकि अफरे हमेशा पब्लिक प्लेस पर ही यानी सार्वजनिक स्थान पर ही होता है। तीसरा अंतर है the offence of assault may be committed even by a single person. Assault जो है कोई अकेला अकेला एक व्यक्ति भी कर सकता है, जबकि अफरे कभी एक एक व्यक्ति नहीं कर सकता है, इसके लिए कम से कम दो आदमी होने चाहिए जो आपस में झगड़ते हैं। चौथा अंतर है an assault being an offence against human body is more serious and hence punishable by severe punishment. जो असॉल्ट है वो ज़्यादा गंभीर अपराध है और इसमें सज़ा का प्रावधान भी ज़्यादा है, जबकि अफ, अफरे असॉल्ट की तुलना में उतना गंभीर नहीं है, इसमें सज़ा भी असॉल्ट की तुलना में कम होती है। धन्यवाद।